ओम शांति। आज हम सभी हमारी आदरणीय लक्ष्मी दीदी जी के शुभ संकल्प से आपस में मिल रहे हैं। तो इसलिए हमारी लक्ष्मी दीदी जी को तथा बोपोड़ी सेवा केंद्र से और अन्य सभी जो भी भाई बहनें इस सत्र से जुड़े हुए हैं, उन सभी को मधुबन तपोभूमि से बहुत मधुर याद प्यार स्वीकार हो। आज का हमारा बहुत ही सुंदर विषय है यज्ञ रक्षक। कैसे बने? तो भाग्य विधाता परमात्मा ने हम सभी के भाग्य निर्माण हेतु इस रुद्र ज्ञान यज्ञ का निर्माण किया है। 1937 में कराची, पाकिस्तान में ब्रह्मा बाबा के द्वारा स्थापना की है। तो इस महायज्ञ में हमें अपना भाग्य तथा अनेक आत्माओं का भाग्य बनाने का गोल्डन चांस मिला है। तो इस महायज्ञ की सेवा में यज्ञ रक्षक बनने की जो ज़िम्मेदारी स्वीकार करते हैं, ज़िम्मेदारी का ताज पहनते हैं, उन्हों सतयुग त्रेता युग में राजा महाराजा का, रानी महारानी का ताज मिलता है। तो इसलिए जो ताज पहनते हैं ज़िम्मेदारी का, उन्हों ही भविष्य में राजा का ताज मिलता है। तो यज्ञ रक्षक बनकर हमें इस महायज्ञ की संभाल रखनी है। इसमें तन से, मन से, धन से स्वाहा करना है स्वयं को। इस यज्ञ में हमें कमियों को स्वाहा करना है स्वयं के और अन्य आत्माओं को भी कमियाँ स्वाहा करने के लिए प्रेरणा देना है।
भक्ति मार्ग में बहुत सुंदर गायन है, यादगार है। शिवलिंग पर बेल के तीन पत्ते बहाते हैं। शिव बाबा कहते ये इन पत्तों को मैं क्या करूं? तो ये यादगार किसकी है? जो मनुष्य आत्माओं रूपी कल्प वृक्ष के चेतन पत्ते हैं, जो तन मन धन से इस यज्ञ में स्वाहा होते हैं, ऐसे मुझे चैतन्य पत्ते चाहिए। और हम देखते हैं भगवान किसी का भी रखता नहीं है। जो जितना तन से स्वाहा होते हैं उनको हेल्दी तन भगवान कल्प में देते हैं। शारीरिक बीमारियों से वो दूर रहते हैं। और जो धन से स्वाहा होते हैं, यज्ञ को संभालने के लिए मदद करते हैं, तो भगवान उनको एक का पदम गुना करके पुनः वापस देता है। सारे कल्प में उनको धन की मदद करता है। और जो मन से इस यज्ञ में सहयोगी बनते हैं उनको हमेशा हेल्दी मन का, स्वस्थ मन का वरदान देते हैं। उनको कोई भी मानसिक बीमारी कभी नहीं होती है। तो ये जो यज्ञ भगवान ने रचा है, यज्ञ की सेवा केंद्र है यज्ञ और मधुबन है महायज्ञ। तो हमें यज्ञ रक्षक बनकर दोनों की संभाल करनी है, रक्षा करनी है। अभी हम यज्ञ रक्षक की कौन सी विशेषताएं होती है उस पर थोड़ा विचार विमर्श करते हैं। उनको कौन सी विशेषताएं उन्हों होती है? पहली विशेषता, यज्ञ रक्षक विश्वास पात्र होते हैं। यज्ञ में जो भी जिम्मेदार दे दिया है, दा दिया है, उन्हों दिल को जीतते हैं, उनके दिल में विश्वास पैदा करते हैं। कभी भी वो विश्वासघात अर्थात धोखा नहीं देते हैं।
बहुत ट्रस्टवर्दी, विश्वास पात्र वो होते हैं। क्योंकि बाबा कहते हैं मेरे जो दुकान है सारे संसार में खुले हुए, उनके मैनेजर ये बहनें हैं, दे दिया है। उनके दिल को जीतना बहुत जरूरी है। दूसरी विशेषता, यज्ञ रक्षक का यज्ञ से बहुत स्नेह होता है। यज्ञ वस्तुओं से भी और यज्ञ से भी बहुत स्नेह होता है। तो बहुत स्नेह होने के कारण वो सेवा में सदा दौड़ते हैं, तत्पर रहते हैं। तो कोई भी किसी भी प्रकार की यज्ञ सेवा उनको मिलती है, बड़े प्यार से, बड़े स्नेह से करते हैं। एक होता है मोहब्बत से सेवा करना और एक होता है मजबूरी से सेवा करना। नौकर जो होते हैं वो ड्यूटी समझकर अपना काम करते हैं, लेकिन जो मालिक होते हैं वो बहुत अपना समझकर सेवा करते हैं। तो यज्ञ को अपना घर समझना है, अपनापन महसूस करना है और यज्ञ की सेवा बहुत दिल से करना है। दिल से और स्नेह से सेवा करने के मार्क्स ज्यादा है। इसलिए जो भी आवश्यकता अनुसार सेवा मिलती है हमें बड़े स्नेह से करना है। लेकिन कभी-कभी हम देखते हैं हमें अपने लौकिक पोजीशन के कारण छोटी मोटी यज्ञ की सेवा करने में संकोच होता है। मैं भी जब 76 में मधुबन में सेवाधारी बनकर आया तो मुझे कहा गया किचन में सेवा करो। तो मैं सोचा कि मैंने इतनी डिग्री ली है, ऊंची पढ़ाई करी है और मुझे इतनी साधारण सेवा मिल रही है। तो थोड़ा सा दिल में अहम भाव होने के कारण ऐसी फीलिंग मुझे थी। तो 77 में मैं बाप दादा से बाबा के कमरे में पर्सनली मिला, मुलाकात करने का मुझे चांस मिला।
तो बाबा ने मुझे दृष्टि दिया, फिर मुझे कहा, पूछा, ठीक हो? मैंने कहा, बाबा नहीं, मैं ठीक नहीं हूँ। तो बाबा मुस्कुराए, क्या बात है? मैंने कहा, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ और मुझे इन्होंने किचन में सेवा दी। तो बाबा मुस्कुराए। तो बाबा ने एक गुह्य राज बताया। मधुबन महायज्ञ में केवल बच्चे दो बातों के लिए आते हैं जो अन्य कहीं मिलता नहीं है। पहली बात, मधुबन में बाप दादा से मिलन मुलाकात करने के लिए बच्चे आते हैं। दूसरी बात, मधुबन महायज्ञ है, सेवा केंद्र यज्ञ है। तो महायज्ञ में जो बच्चे आते हैं, चार पाँच दिन रहते हैं और उनको योग युक्त तो भोजन मिलता है, टोली मिलती है और उनकी स्थिति का स्तर जो ऊँचा उठता है, उनकी जो कमाई होती है अविनाशी, उसमें से कुछ हिस्सा भोजन बनाने वालों के नाम पर ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र होता है। तो ये बात मेरे दिल में लग गई। तो मेरा स्थूल सेवा किचन की है, उससे थोड़ा सा लगा हुआ। तो ऑफ़िस की सेवा, स्थूल किचन की सेवा, कौन सी सेवा मैं कर रहा हूँ, इसका महत्व नहीं है। लेकिन सेवा कितना स्नेह से और योग युक्त करते हैं, उस पर हमें मार्क्स मिलते हैं। तो जो जो यज्ञ रक्षक होते हैं, वो दिल से जो भी सेवा मिलती है, वो करते हैं। और स्थूल सेवा करते हैं ना तो उसमें हमारा देहाभिमान खत्म हो जाता है। और जो दधीची ऋषि की तरह हड्डी हड्डी सेवा करते हैं, भगवान किसी का भी नहीं रखता है, वो ऊपर से देखता है, ये मेरा बच्चा यज्ञ की बहुत हड्डी सेवा कर रहा है। भगवान उनको स्पेशल गिफ्ट देते हैं। लाइट का शरीर, फरिश्ता स्वरूप का शरीर अनुभव करने की गिफ्ट देते हैं। दूसरों को उसके लिए विशेष प्रसाद करना पड़ता है और जो हड्डी सेवा करते हैं यज्ञ की, उनको भगवान गिफ्ट में वो दे देते हैं।
तो ये बहुत बड़ी प्राप्ति हमें इससे होती है। इसलिए हमें जो भी सेवा मिले, क्योंकि ये कोई धर्मशाला नहीं है, ये किसी का अपना घर नहीं है, ये डायरेक्ट भगवान ने स्थापन किया हुआ यज्ञ, महायज्ञ है। और इसमें सेवा करने का चांस मिलना ये बहुत ही श्रेष्ठ भाग्य की निशानी है, क्योंकि खुदा ने हमें खिदमत बनाने के लिए इस यज्ञ को रचा है। तो खिदमत अर्थात भाग्य बनाने का चांस हमें मिला है, तो इसका जितना हम लाभ लेते हैं उतना हम आगे बढ़ते जाते हैं। तो इसमें हमें कभी भी पीछे नहीं हटना है। यज्ञ सेवा को प्रभु प्रसाद कहते हैं। तो प्रभु प्रसाद हमें स्वीकार भी करना है और अनेक आत्माओं को देना भी है, बांटना भी है। और ऐसे महायज्ञ की सेवा के लिए भगवान किसको चुनते हैं? जिन्हों में कुछ न कुछ विशेषताएं होती है। भगवान की नजर उनकी विशेषताओं पर जाता है, जाती है और भगवान उनको करोड़ों आत्माओं में से सेलेक्ट करता है। आप सोचो, भगवान जो यज्ञ स्थापन कर रहे हैं उसमें जो यज्ञ रक्षक बनते हैं वो भगवान तो सोच समझ कर ही बनाएंगे ना, सेलेक्ट करेंगे ना। तो हमेशा हमें समान रहे, मैं खुदाई खिदमतगार आत्मा हूं, मैं यज्ञ का रक्षक हूं। भगवान ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी यज्ञ को संभालने की दी है। तीसरी विशेषता, जो यज्ञ रक्षक होते हैं उनके पास दिव्य शस्त्र, अस्त्र शस्त्र एवरडे रहते हैं। जैसे मिलिट्री में स्थूल शस्त्र अपने पास रखते हैं सैनिक, तो हम भी रूहानी योद्धे हैं, रूहानी सैनिक हैं। तो भगवान हमें जो ज्ञान और योग की पालना के द्वारा दिव्य अस्त्र शस्त्र देते हैं, ज्ञान रत्नों के रूप में और शक्तियों के रूप में। यज्ञ रक्षक के पास वो हमेशा रेडी रहते हैं। यज्ञ रक्षक उसको धारण करके रखता है और कोई भी विघ्न यज्ञ में आने की संभावना होती है तो उस विघ्न को बहुत युक्ति से हटा देता है। स्वयं कभी भी विघ्न रूप नहीं बनता है, लेकिन यज्ञ में जो विघ्न आते हैं उन्हों को हटाने की मनसा बड़ी उनकी शक्तिशाली होती है। इसलिए वो यज्ञ को निर्विघ्न रखने के लिए बहुत मददगार साबित होते हैं, क्योंकि यज्ञ में विघ्न तो आते ही है, शुरू से आए हैं, लेकिन यज्ञ रक्षक यज्ञ को विघ्नों से परे रखते हैं और यज्ञ को निर्विघ्न रखते हैं। ये भी बहुत बड़ी सेवा है। ड्रामा की ढाल उनके पास रहती है। दुश्मन का वार होता है तो वो ढाल का प्रयोग करके स्वयं भी सेफ रहते हैं और यज्ञ को भी सेफ रखते हैं। चौथी उनकी विशेषता, यज्ञ रक्षक हमेशा जागृत और चौकन्ने रहते हैं, अलर्ट रहते हैं, एक्टिव रहते हैं। कभी भी दुश्मन का वार होने की संभावना होती है तो वो बहुत चौकन्ने रहते हैं, अलर्ट रहते हैं। महारथी और प्यादे में अंतर क्या है? महारथी के पास भी माया आती है, प्यादे के पास भी माया आती है, लेकिन प्यादा जो है प्रसाद करने वाला, माया बिल्ली आती है उसके पास, घर में जाती है, किचन में जाती है और फिर दूध का बर्तन वो गिरा देती है, टूटता है, दूध भी गिरता है, तब वो जागता है, फिर उठकर उस बिल्ली को बाहर भगाता है नुकसान होने के बाद। लेकिन महारथी क्या करता है? देखता है बिल्ली आने वाली है, आ रही है, फट से उसको भगा देता है। तो ऐसे यज्ञ रक्षक हमेशा चौकन्ना रहते हैं, जागृत रहते हैं और माया का वार होने के पहले ही उसको भगा देते हैं।
इसलिए वो वीर कहलाते हैं। वीरों में भी जो वीर होते हैं वो महावीर कहलाते हैं। तो इसलिए हमें अपना भी ध्यान रखना है और यज्ञ रक्षक बनकर जो हमारी यज्ञ को संभालने वाली बहनें हैं, दीदियाँ हैं, उनकी भी हर प्रकार से हमें रक्षा करना है, संभाल करना है। न्यारा प्यारा रहकर उनकी ज़िम्मेदारी रक्षा करने की यज्ञ रक्षक को बाबा ने दी है। उसको हमें बहुत अच्छी तरह से संभालना है। थोड़ी भी आँच उनको नहीं आने देना है। ये है यज्ञ रक्षक की विशेषता। पांचवी निशानी, यज्ञ रक्षक हमेशा लौकिक और अलौकिक का बैलेंस रखते हुए हाजी का पाठ पक्का करते हैं। जब भी सेवा करने के लिए चांस मिलता है, एवर रेडी रहते हैं और हाजी का पाठ उनका पक्का होता है। कोई भी बहानेबाजी वो इसमें नहीं करते हैं। लेकिन आवश्यकता है लौकिक और अलौकिक का बैलेंस रखना। कितना समय हमें लौकिक में देना है और बाबा की सेवा में देना है, इसको हमें बैलेंस में रखना है। पलड़ा भारी नहीं करना है किसी भी तरफ़ का। अगर अलौकिक के तरफ़ बहुत आएँगे तो लौकिक वाले शिकायत करेंगे। अगर लौकिक में बहुत अगर हम टाइम देते हैं, समय शक्ति लगाते हैं, तो बाबा के सेवा से हम वंचित रहेंगे, हमारा भाग्य उतना नहीं बनेगा। इसलिए यज्ञ रक्षक जो निमित्त होते हैं वो हमेशा बैलेंस रखकर हाजी का पाठ पक्का करते हैं। नास्तिक ना कहने वाले नास्तिक वो कभी नहीं बनते हैं, हमेशा एवर रेडी रहते हैं। तो एवर रेडी रहना ये यज्ञ रक्षक की विशेषता है, क्योंकि वो भगवान की सेवा को बहुत अच्छी तरह से महत्व देते हैं। तो बैलेंस से हमें ब्लेसिंग्स मिलती है और जितनी ब्लेसिंग्स मिलते हैं उतना हम ब्लेसफुल रहते हैं।
संगम युग का मजा ही है सदा ब्लिसफुल रहना, सदा आनंदित जीवन बिताते रहना, उसका आनंद लेना। तो इसके लिए यज्ञ रक्षक में ये विशेषता होती है। अभी छठवीं विशेषता, यज्ञ रक्षक इकोनॉमी के अवतार होते हैं। यज्ञ में दान का धन आता है, तो यज्ञ में किसी भी बात का नुकसान न हो, इस पर बहुत ध्यान वो देते हैं और हर चीज इकोनॉमी से यूज करते हैं, नुकसान नहीं करते हैं। मुझे याद है, बहुत पुरानी बात है, ओम शांति भवन जब बन गया था उस समय एक बार जो गाम देवी की सील दादी जी थी वो मधुबन में गुरुवार के दिन भोग लगा रही थी। तो जैसे बाबा के पास गई तो बाबा ने दादी को एक दर्श दिखाया कि देखो बाबा की झोपड़ी जो मधुबन में है उसके बाजू में जो मोटर गैरेज है, उस मोटर गैरेज में जो पेट्रोल की टांकी है उसमें से बूंद बूंद पेट्रोल लीक हो रहा है। बाबा ने दादी को वहाँ दिखाया। फिर दादी को, सिल दादी को बोला कि दादी को ये बताओ और जो भी निमित्त है उसको बुलाकर उसको बंद कराओ। अब मेरा कहने का भाव क्या है, बाबा परमधाम में बैठे हैं और यहाँ वो देख रहे हैं, तो भगवान की नजर से छोटी कोई भी बात नहीं छिपती है, इसीलिए लोग उसको जानी जाननहार कहते हैं। बाबा कहते हैं मैं जानी जाननहार नहीं हूं, लेकिन बाबा वास्तव में है, वो सबको जानते हैं। तो जब हम यज्ञ रक्षक बनकर बहुत दिल से सेवा करते हैं तो दिल से सेवा करने वाले भगवान के दिल में अपना स्थान बनाते हैं। भगवान की नजरों में रहना ये एक बात है, और भगवान के दिल में बैठना, अपना स्थान बनाना, ये बहुत ही जबरदस्त बात है। तो ये यज्ञ रक्षक की विशेषता होती है। वो यज्ञ को बहुत अच्छी तरह से इकोनॉमी से संभालते हैं। कहीं लाइट फालतू जल रही है उसको बंद करेंगे, कहीं नल फालतू बह रहा है, नुकसान हो रहा है, उसको बंद करेंगे। बात छोटी छोटी है, लेकिन ये निशानी है भगवान के यज्ञ की पाई भी वेस्ट ना हो। ये है यज्ञ रक्षक की विशेषता। अभी सातवीं बात, यज्ञ रक्षक भगवान को अपना बच्चा अनुभव करते हैं। भगवान को बच्चा बनाना अर्थात लौकिक में हमें एक बच्चा है या दो बच्चा है, तो ये बाबा हमारा तीसरा बच्चा है या दूसरा बच्चा है। तो जो लौकिक बच्चों को हम वर्षा देते हैं वो वर्षा मैंने बाबा को देना है, क्योंकि ये शिव बाबा जो हमारा बच्चा है वो बहुत विश्वास पात्र प्यार है, निस्वार्थ सेवा करने वाला है और वो रक्षा करने की, सेफ्टी देने की लिए सक्षम है, सर्वशक्तिमान है। और ये बच्चा मुझे घर तक ले जाएगा और सतयुग में भी भेजेगा। तो बाप से प्यार बच्चे का तब होता है जब उसको वर्षा मिलता है। तो यज्ञ रक्षक बाबा को बच्चे के संबंध में अनुभव करते हैं, उनसे बहुत प्यार करते हैं और उनको वर्षा भी देते हैं और उन्होंने स्थापन किए हुए यज्ञ की बहुत अच्छी तरह से संभाल भी करते हैं। आठवीं विशेषता, यज्ञ रक्षक भगवान को रक्षक के रूप में संबंध में अनुभव करते हैं। हर कोई चाहता है मेरे सिर पर किसी का हाथ हो, मेरा कोई पाठी राखा बैकबोन हो। तो यज्ञ रक्षक सर्वशक्तिवान परमात्मा को अपना बैकबोन अनुभव करते हैं, अपना रक्षक प्रोटेक्टर अनुभव करते हैं। अब ऑल माइटी अथॉरिटी जिसका प्रोटेक्टर होगा, रक्षक होगा, उसको किसी बात का भय होगा नहीं होगा। वो हमेशा निर्भय रहेगा और निर्भय रहकर यज्ञ को संभालेगा। क्योंकि सतयुग में राजा महाराजा बनने की पहली क्वालिटी है निर्भयता। अगर किसी भी प्रकार का भय हमारे मन में है, आप सोचो, जो स्वयं ही भयभीत है, अपना ही ध्यान नहीं रख सकते हैं, वो प्रजा का क्या ध्यान रखेंगे, क्या राजा बनेंगे? तो सर्वशक्तिवान भगवान मेरा रक्षक है। और वैसे भी जो बहुत प्यारा बच्चा होता है, उसको बाप कभी भी अकेला नहीं छोड़ता है। इसलिए मैं बहुत प्यारा बच्चा हूं, यज्ञ रक्षक अर्थात बहुत विशेष बच्चा हूं। इसलिए जैसे शैडो छाया हमारे साथ साथ पीछे पीछे चलती है, वैसे ऑल माइटी बाबा, सर्वशक्तिवान बाबा रक्षक बनकर मेरे साथ साथ चलते हैं। ऐसी अनुभूति हम जब करते हैं तो निडर रहते हैं, निर्भय रहते हैं और यज्ञ की सेवा अच्छी तरह से हम करते रहते हैं। और नौवीं निशानी है, यज्ञ रक्षक के पास वॉइसलेस वायरलेस सेट भी होता है। जो सिक्योरिटी वाले बड़े-बड़े लोग होते हैं ना, उनके पास वो फोन होता है, वायरलेस फोन। तो यज्ञ रक्षक जो बच्चे होते हैं उनके पास वॉइसलेस वायरलेस सेट होता है। वो कैसे प्राप्त होता है? जितनी मानसिक पवित्रता की स्थिति हमारी पक्की होती जाती है, तो पवित्रता की स्थिति के आधार से परमात्मा उनको गिफ्ट देते हैं वॉइसलेस वायरलेस सेट का। उस सेट जिनके पास होता है वो डायरेक्ट परमात्मा से जब चाहे बात कर सकते हैं और परमात्मा भी उनके साथ जब चाहे बात कर सकते हैं। तो आगे चलकर कई ऐसी बातें हमारे सामने आएगी जो हमें इस वॉइसलेस वायरलेस सेट का बहुत प्रयोग करना होगा। इसलिए हमें ये सेट पहले से ही बाबा से प्राप्त करना है, ताकि हम बाबा से गाइडेंस लेते रहें और स्वयं को तथा यज्ञ को भी और यज्ञ वत्सों को भी सदा सेफ रख सकें। इस पर हमें विशेष ध्यान देना है। और दसवीं विशेषता, यज्ञ रक्षक सदा सेवा और सेवा का बैलेंस रखते हुए आगे बढ़ते जाते हैं। सेवा और शिवा, शिव बाबा और शिव बाबा के यज्ञ की सेवा, शिवा, इन दोनों का बैलेंस हमें रखना है। तो यज्ञ की सेवा हमें जरूर करना है, लेकिन यज्ञ की सेवा करते करते हमें क्या करना है? हमें बहुत अच्छी तरह से स्थिति बनाना है। ये हमारा लक्ष्य है। छोटा बच्चा खिलौने से खेलता रहता है तो हमें लगता है ये बच्चा खेलता ही रहता है, अपना टाइम ऐसे ही गवाता है। तो सेवा के खिलौने से हमें खेलते जरूर रहना है, लेकिन खेलते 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 हमें शिव बाबा को याद करते करते हमें संपूर्णता के मंजिल पर पहुँचने का है, इस पर पूरा ध्यान दो। इसलिए इसका बैलेंस हमें रखना है। एकदम सेवा का भी पलड़ा भारी ना हो, बाबा की याद का पलड़ा भारी हो तो चलेगा, लेकिन सेवा में बहुत व्यस्त हो जाते हम। भी देखो, लॉकडाउन के पहले हमें अपने लिए फुर्सत नहीं मिलती थी, इतना दौड़ भाग हम करते रहे, लेकिन जानी जाना नहार बाबा जानते हैं मेरे जो यज्ञ रक्षक बच्चे हैं उनको निकट भविष्य में बहुत सेवा करनी है, बेहद की सेवा करनी है। इसलिए उनके पास खजाने, अलौकिक खजाने बहुत जमा हो। उसके लिए ड्रामा अनुसार हमें ये गोल्डन चांस मिला है, खजाने जमा करने का। तो यज्ञ रक्षक जो होते हैं वो सेवा और सेवा का बैलेंस रखकर अपनी स्थिति को अचल अडोल बनाते हैं। देखो, हम मधुबन में आते हैं, शांति स्तंभ ब्रह्मा बाबा के श्रेष्ठ स्थिति की यादगार है। तो जैसे ब्रह्मा बाबा ने इतनी ऊंची स्थिति बनाई, स्तंभ अर्थात बहुत ऊंची स्थिति, करोड़ों आत्माओं को प्रेरणा प्रदान करने वाली स्थिति, और स्तंभ अर्थात अचल अडोल स्थिति। तो ऐसी स्थिति मुझे भी बनाना है। ब्राह्मण परिवार में जिनके साथ में रहते हैं उनका मेरे प्रति दृष्टिकोण दिन प्रतिदिन ऊंचा होते रहना जरूरी है। ये हमारी उन्नति की निशानी है। लोगों का दृष्टिकोण हमारे प्रति ऊंचा उठना, लेकिन जैसी स्थिति हमारी ऊंची होती है वैसे लोगों का दृष्टिकोण हमारे प्रति ऊंचा होता जाता है। इसलिए बाबा के पास आने के बाद मैंने क्या करना है? यज्ञ की रक्षा करना है एक बात, और यज्ञ की सेवा को खूब बढ़ाना भी है। यज्ञ की संभाल करना है, लेकिन यज्ञ को आगे भी बढ़ाना है। और यज्ञ को आगे बढ़ाने के लिए आवश्यकता है योग बल की, पवित्रता के बल की, ज्ञान के बल की। ये बल हमारे पास होंगे तो हम बहुत अच्छी तरह से यज्ञ सेवा कर सकेंगे, यज्ञ की संभाल कर सकेंगे। और अंतिम हमारी जो प्राप्ति है श्रेष्ठ स्थिति, उसको जरूर हमें मेंटेन करना है। एक स्लोगन कभी भी नहीं भूलना है। अभी वर्तमान समय क्या हो रहा है, सेवा, दूसरों की सेवा में हम बहुत लगे हैं, दूसरों की सेवा में करना अच्छा है, लेकिन खुद की सेवा करना, उस पर ध्यान देना और अपनी स्थिति को मेंटेन करना, इस पर भी हमें विशेष ध्यान देना ज़रूरी है। तो यज्ञ रक्षक बनने का चांस हमें लेना है, ज़िम्मेदारी का ताज हमें ज़रूर पहनना है, तभी भविष्य में हमें प्रारब्ध का राजा का ताज मिलेगा। क्योंकि ये मौका तो सारे कल्प में एक ही बार मिलता है, क्योंकि ये महायज्ञ यज्ञ एक ही बार स्थापन होता है। दूसरे यज्ञ तो कई बार होते हैं भक्ति मार्ग में, लेकिन ऐसा डायरेक्ट भगवान के द्वारा यज्ञ, महायज्ञ एक ही बार स्थापन होता है। इसलिए चांस को हमें छोड़ना नहीं है, चांस लेना है। कहते होशियार विद्यार्थी मौका नहीं छोड़ते हैं, मौके का पूरा लाभ लेते हैं और अपना भाग्य तथा अनेक आत्माओं के भाग्य को चमकाते रहते हैं, क्योंकि भाग्य विधाता मेरा बाप है। बाबा कहते हैं रास्ते चलते किसी भी आत्मा का हाथ आप भाग्य विधाता के हाथ में देकर उनका भाग्य बना सकते हैं। इतनी बड़ी अथॉरिटी भगवान ने हमें दी है, इतनी पावर हमें दी है, तो उस अथॉरिटी का हमें पूरा लाभ लेना है, ये चांस छोड़ना नहीं है। इसलिए अभी हम बहुत सुंदर योग का अभ्यास भी करने जा रहे हैं, क्योंकि यज्ञ रक्षक जो होता है वो शक्तिशाली होता है। सिक्योरिटी में किसी कमजोर व्यक्ति को नहीं रखते हैं, ये सिक्योरिटी में हमेशा जो शक्तिशाली होते हैं उन्हों को रखते हैं। तो बाबा के जो भी शक्तिशाली स्थिति वाले बच्चे हैं उनको यज्ञ रक्षा करने का चांस मिलता है। इसलिए हम अभी चंद घड़ियों के लिए, देखो आप बहुत भाग्यशाली हैं।
आपको लक्ष्मी दीदी जैसी टीचर मिली है, ये बहुत दीदी क्रिएटिव है, सदा उमंग उत्साह से भरपूर रहती है और सभी में उमंग उत्साह सदा मेंटेन करती है। तो संगम युग में ऐसी टीचर मिलना ये भी सौभाग्य की निशानी है।